वेलकम टू किट्स रूम चैनल हमारे चैनल पर स्टाड़ी से रिलेटेट कुछ अक्टिविटीज सिखा हे जाएंगी जिससे आप घर में रहकर इन अक्टिविटीज को समझ कर सीख सकेंगी सो वीडियो को अंतक जरूर देखेगा और जिन वीवर्स ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले साथ ही बैल आइकन को जुरूर प्रेस करें क्योंकि इससे आपको हर वीडियो की नोट्रिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी We are going to learn about GK and today's topic is water animals. Water animals कौन से animals होते हैं? Yes, जो animals without water survive नहीं कर सकते उन animals को water animals कहते हैं अब आप सब क्या करेंगे? पिक्चर को देखेंगे और water animals के name read करने की कोशिश करेंगे So, tell me what is the name of this water animal name? Yes, shark. Shark आपको बता है एक मिल दूर पर अगों कोई fish तेर रही होगी तो उसकी आहट को भी पहचान सकते हैं, सुन सकती है, महसूस कर सकती है Now, look at this picture and try to read this water animal name? Yes, sea horse. Sea horse जो है मचलियों की ही प्रजाती है बस इसका आकार जो है, घोड़ी की तरह होने के कारण इसका नाम जो है, sea horse दे दिया है Look at this picture and try to read this water animal name? Yes, turtle. Turtle जो है, dinosaur की प्रजाती से अब तक जिवित है Means, dinosaur की प्रजाती से अब दक इनकी प्रजातियां safe है Look at this picture and try to read this water animal name? Yes, starfish. Starfish की जो प्रजातियां है, वो 1600 से भी अधिक है यह दिखने में star की तरह की होती है, इसलिए इनका नाम starfish रखा गया है Look at this picture and try to read this water animal name? Yes, dolphin. Dolphin जो है, एक आँख खुल कर सोती है और आपको बता है, यह बहुत ही intelligent होती है Now, look at this picture and try to read this water animal name? Octopus. Octopus को अस्ट बाहु भी कहते हैं और आपको बता है, जब इसको बहुत तेज भूक लगती है, बहुत जादा भूक लगती है यह अपनी भूजा खा जाता है Look at this picture and try to read this water animal name? Yes, crab. Crab जो है, सर्वाहारी है दोनों चीजों पर निरबर रहता है ठीक है और इसको वेज़ भी मिल जाए तो भी जीवित रह सकता है नोन वेज़ भी मिल जाए तो भी जीवित रह सकता है यह दोनों चीज खाकर जीवित रह सकता है और इसको जुंड में रहना बहुत पसंद है यह जुंड में रहता है लुक अट इस पेक्चर एन ट्राइ ट्व रीड इस वार्टर अनिमल नेम यह सील जो है पानी में बहुत तेज चलती है और यह कलावाज भी खती है पानी में बहुत हैवी होती है और इसमें भी बहुत सारी स्पीसीज है और एक तो एलिफेंट सील है जो elephant की तरह सून रखती है वो elephant की तरह ही दिखती है now look at this picture and try to read this water animal name yes lobster, lobster को जिंगा फिश भी कहते है और आपको पता है इसका mind जो है इसकी neck में होता है, garden में होता है और ये अपने हातों से पैरों से सुनती है now look at this picture and try to read this water animal name yes blue whale, blue whale जो है world की biggest animal है look at this picture and try to read this water animal name yes angel fish, angel fish जो है 15 साल तक जीवीत रह सकती है I am sure ये वीडियो आपको पसंद आया है so वीडियो को like share जरूर करें और मैं आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियो जा सकूँ इसके लिए जादा से जादा शेयर करें अभी के लिए bye bye kids thank you for watching this video